अवध में नवाबों का इतिहास यूरोप से प्रभावित था। ईस्ट इंडिया कम्पनी ने लगभग सभी नवाबों को अपना गुलाम बना लिया था। कुछ नवाब थे जो नहीं झुके, उन्होंने अंग्रेजों से अंत तक संघर्ष किया।
फर्रुखाबाद के नवाब मुहम्मद खान बंगश के बारे में हम जान चुके हैं।
आइए आज हम मुहम्मद खान बंगश के भाई हिम्मत खान के बारे में जानने के लिए चलते हैं meerut। Meerut वो जगह है जहां अठारह सौ सत्तावन में इंडियन म्यूटिनी की शुरुआत हुई थी। meerut के कैंट क्षेत्र में ये है mustafa castle। हिम्मत खान का पुत्र मुर्तजा खां एक उच्चकोटि का मध्यस्थ करता था। मुर्तजा खां ने मराठों व राजा जसवंत सिंह होलकर के बीच मध्यस्थता कराई थी। 1813 में मुर्तजा खां ने नीलामी में जहांगीराबाद की स्टेट खरीद ली थी। 1804 में मुर्तजा खां के यहाँ पुत्र का जन्म हुआ, नाम था मुस्तफ़ा। अठारह सौ सत्तावन में बुलंदशहर के वालिदाद खां ने अंग्रेजों को छक्का मारा था।
वालिदाद खां से संबंध के कारण मुर्तजा खां को सात वर्ष की कैद की सजा हो गई।
उन्हें घर में ही कैद कर लिया गया। अठारह सौ उनहत्तर में दिल्ली के मोहल्ला चेलान में मुर्तजा खां का देहांत हो गया। मोहल्ला चेलान नवाब फर्रुखाबाद मोहम्मद खां बंगश द्वारा दिल्ली में बसाया गया था। आगे चलकर मुस्तफ़ा खां बहुत बड़े शायर हुए, तखल्लुस था नवाब शेफ्ता। इन्हें मिर्जा गालिब, हसरत मोहानी, हाली व जोक के समकक्ष माना जाता था। मुस्तफ़ा खां के तीन पुत्रों में एक थे नवाब ईशाक खां। मोहम्मद ईशाक ने जहांगीराबाद की अपनी इस रियासत में एक कैसल बनवाया था। ये महल mustafa castle नाम से प्रसिद्ध हुआ। आज ये meerut का एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है। 1918 में मोहम्मद इशाक खां की मृत्यु हो गई। स्वतंत्रता के उस परिवेश में पुत्र नवाब मोहम्मद इस्माइल खां राष्ट्रीय राजनीति में भागीदार हो गए। अब mustafa castle राजनीति का एक मुख्य केंद्र हो गया था। यहाँ राष्ट्रीय नेता मीटिंग करते, अंग्रेजों के खिलाफ स्ट्रेटजी तैयार करते। यहाँ जिन्ना, नेहरू, पटेल, सरोजनी नायडू, मौलाना आज़ाद, गांधी आदि राष्ट्रीय नेताओं का जमावड़ा लगता था। आज यह meerut में राष्ट्रीय धरोहर के रूप में सुरक्षित है। अगर दोनों भाइयों नवाब मुहम्मद खां बंगश व हिम्मत खां की तुलना की जाए तो दोनों देश की आन बान शान के प्रति पूर्णतः समर्पित थे। दोनों खानदानों ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कुर्बानियां दी। फर्रुखाबाद के तीन नवाबों को फांसी व एक सौ इकसठ सेनानियों को काले पानी की सजा दी गई थी। एक तलवार का धनी था तो दूसरा कलम का धनी। हिम्मत खां का हेरिटेज संभाल कर रखा गया, जो अब वेडिंग व्यू साइट के रूप में कार्यरत है। मुहम्मद खान बंगश के फतेहगढ़ के किले में सिखलाई ट्रेनिंग सेंटर कार्यरत है।
अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें व बेल बटन अवश्य दबा दें।